यहेस्केल भविश्वक्ता की पुस्तक अध्याय चार और हे मनुश्री के संतान तू एक इट लेकर उसे अपने सामने रखकर उस पर एक नगर अर्थात यरुश्लेम का चित्र खीच तब उसे गेर अर्थात उसके विरुद्ध किला बना और उसके सामने दमदमा बांध और शावनी डाल और उसके चारो और युद्ध के यंत्र लगा तब तू लोहे की थाले लेकर उसको लोहे की शहरपनाह मान कर अपने और उस नगर के बीच खड़ा कर तब अपना मुह उसके सामने करके उसे घेर दे इस रिती से तू उसे घेर रखना यह इसरायल के घराने के लिए चिन न ठहरेगा फिर तू अपने बाए पांजर के बल लेट कर इसरायल के घराने का अधर्म अपने उपर उठा रख क्योंकि जितने दिन तू उस पांजर के बल लेटा रहेगा उतने दिन तक उन लोगों के अधर्म का भार सहता रहा है मैंने उनके अधर्म के वर्षों के तुल्य तेरे दिन ठहराये है अर्थात तीन सो नब्बे दिन उतने दिन तक तू इसरायल के घराने के अधर्म का भार सहता रहा और जब इतने दिन पूरे हो जाए तब अपने दाहिने पांजर के बल लेट कर यहुदा के घराने के अध यरुश्र की संती एक दिन अर्थात चालिस दिन ठेराये हैं। और तु यरुश्लेम के घराने के लिए बाहा हुगाडे हुए अपना मुह उधर करके उसके विरुद्ध भविश्यवानी करना। और देख मैं तुझे रस्यों से जकडूँगा और जब तक उसके घरने के दिन पूरे न हो तक तक तु करवट न ले सकेगा। और तु केहु जव सेम मसूर बाजरा और कठियां केहु लेकर एक बासन में रखकर उनसे रूटी बनाया करना। जितने दिन तक तु अपने पांजर के बल लेटा रहेगा, उतने अर्था 390 दिन तक उसे खाया करना। और जो भोजन तु खाये, उसे तौल तौल कर खाना। अर्थात, प्रति दिन बीस बीस शेकेल भर खाया करना, और उसे समय समय पर खाना, पानी भी तु माप कर पिया करना, अर्थात, प्रति दिन हीन का छटवा अंश पीना, और उसको समय समय पर पीना, और अपना भोजन जव की रूटियों की नाई बना कर खाया करना, और उनको मनुष्र की विष्टा से उनके देखते बनाया करना फिर यहवा ने कहा इसी प्रकार से इसरायल उन जातियों के बीच अपनी अपनी रोटी अशुधता से खाया करेंगे जहां मैं उसे बरबस पहुचाँगा तब मैंने कहा हा यहवा परमेश्वर देख मेरा मन कभी और नहीं हुआ और न मैंने बचपन से लेकर अब तक अपनी मृत्यों से भर मरे हुए कवा फाडे हुए पशु का मास न खाया और न किसी प्रकार का गिनोना मास मेरे मुह में कभी गया है तब उसने मुझ से कहा देख मैंने तेरे लिए मनुष्र की विष्टा की संती रूपी आधार को दूर करूँगा सो वहां के लोग तौल तौल कर और चिंता करकर के रोटी खाया करेंगे और माप माप कर और विस्मित होकर पानी पिया करेंगे और इससे उन्हें रोटी और पानी की घटी होगी और वे सब के सब घबराएंगे और अपने अधर्म में फ से वे सुख याइंगे